नमस्कार दोस्तों, आप सबका स्वागत है हमारे चैनल Next9sports पर। बात करेंगे इंडिया वर्सेस साउथ अफ्रीका की सीरीज के बारे में। 9 तारीख से पहला मुकाबला खेला जाना है फिरोज शाह कोटला के मैदान पर, जिसको अरुण जेटली के स्टेडियम के नाम से भी जाना जाता है। लेकिन आपको बता दें किस तरीके से इस मैदान की कुछ खासियत है तो कुछ बुराई भी। जहां पर छोटा सा दिखने वाला ये स्टेडियम, जहां पर लो स्कोरिंग मुकाबले भी होते हैं। लेकिन इंडिया के कप्तान इस सीरीज के दौरान हमें KLRAHUL देखने को मिलेंगे, तो वाइस कैप्टन रहेगी भूमिका Rishabh Pant के हाथ में। सबसे बड़ा सवाल फैंस के मन में यहाँ पर यही चल रहा है कि प्लेइंग इलेवन में क्या Umran Malik को जगह मिलेगी, क्या Dinesh Karthik का, जिनका टीम इंडिया में एक बार फिर से सिलेक्शन हुआ है T20 वर्ल्ड कप से पहले, उन्हें यहां पर मौके मिलेंगे? ये कई सवाल फैंस के मन में उमड़ते नजर आ रहे हैं। और ओपनिंग को लेकर भी सवाल है, क्योंकि ना रोहित शर्मा है, ना विराट कोहली है, ना ही हमें शमी सीरीज के दौरान देखने को मिल रहे हैं। तो आखिर क्या प्लेइंग इलेवन हो सकती है मैदान पर साउथ अफ्रीका टीम के खिलाफ? साउथ अफ्रीका टीम की या फिर बात करें KLRAHUL की, तो उनके ही साथीदार क्विंटन डिकॉक, जहां लखनऊ सुपर जायंट्स के लिए दोनों बल्लेबाजों ने मिलकर इस बार रनों का तूफान खड़ा किया था, बहुत बेहतरीन पारियां खेली थी, उसको लेकर हर तरफ तारीफ हुई थी, लेकिन अब आमने सामने होंगे। तो आपको बताते हैं इसकी प्लेइंग इलेवन के बारे में। सबसे पहले ओपनिंग को लेकर जो यहाँ पर बातें हो रही हैं वो मीडिया रिपोर्ट्स के अनुसार और अभी तक प्रोबेबल प्लेइंग इलेवन क्या निकल कर आई, उसमें राहुल के साथ Ishan Kishan की ओपनिंग की बात कही जा रही है। जी हाँ दोस्तों, राहुल के साथ Ishan Kishan ओपनिंग कर सकते हैं, ऐसी खबरें हैं, क्योंकि लेफ्ट एंड राइट का कॉम्बिनेशन अच्छा रहेगा दिल्ली के फिरोज शाह कोटला मैदान अरुण जेटली स्टेडियम पर। अब आपको बता दें कि नंबर तीन पर जहां विराट कोहली नहीं रहेंगे तो उनकी जगह पर Shreyas Iyer खेलते नजर आ सकते हैं, क्योंकि इस सीजन आईपीएल में Shreyas Iyer ने मिडिल ऑर्डर बहुत अच्छे से संभाला, ना सिर्फ इस सीजन बल्कि तीन चार सालों से वो मिडिल ऑर्डर बहुत अच्छे से संभाल रहे हैं। अब इसके बाद बारी आती है नंबर चार की, तो क्या यहाँ पर Hardik Pandya हमें ही नंबर चार पर देखने को मिलेंगे या Deepak Hooda? क्योंकि Deepak Hooda ने भी इस सीजन बहुत अच्छी बल्लेबाजी करी थी, गेंद से भी अच्छा कमाल दिखाया, लेकिन Hardik Pandya की तुलना में तो शायद वो बहुत पीछे हैं। Hardik Pandya ने गुजरात टाइटंस को चैंपियन जो बनाया है। उसके बाद बात करें विकेट कीपर बल्लेबाज के रूप में, अब जब लाजमी सी बात है जब Rishabh Pant vice captain team India के बनाए गए हैं तो उनको खिलाना तो बनता ही है। Dinesh Karthik शायद इस सीरीज में बैठे नजर आ सकते हैं या एक ऑप्शन के रूप में रहेंगे कि अगर बाई चांस Rishabh Pant को खुदा ना खास्ता कुछ इंजरी का सामना करना पड़े या फिर तीन सीरीज तीन मैच जीतने के बाद दो मैच जो बचे हों उसमें अगर खेलने का मौका मिले तो Dinesh Karthik को मौका दिया जा सकता है। बाकी दूसरी तरफ यहाँ पर Dinesh Karthik की भी कयास लगाए जा रहे हैं, क्योंकि एक फिनिशर की भूमिका के लिए Dinesh Karthik को एज अ बैट्समैन के रूप में भी रखा जा सकता है, ये भी खबरें हैं। क्योंकि Deepak Hooda को सब कह रहे हैं कि नंबर चार या नंबर पांच पर खिला लो और Hardik Pandya को भी रखो, लेकिन इतने सारे बॉलिंग ऑप्शन के साथ जाने का कुछ फायदा नहीं है ना, एक फिनिशर की आवश्यकता रहेगी। जो मैदान है वहां T20 के लिए Dinesh Karthik एकदम बहुत बेहतरीन खिलाड़ी बन ही चुके हैं, तो इनको मौका मिलना चाहिए। इसके बाद Axar Patel दिल्ली के पिच पर कमाल कर सकते हैं, हमने पहले भी देखा है, तो इनको मौका मिलना चाहिए। लेकिन Kuldeep Yadav और Yuzvendra Chahal है, तो क्या वो जोड़ी मैदान पर रहेगी? तो ये अभी शायद एक सवाल रहेगा। लेकिन अगर कुलदीप और चहल दोनों खिलाते हैं तो एक बैटिंग ऑप्शन कम हो जाएगा, फिर Deepak Hooda को ही लेना पड़ेगा।
तो यहाँ पर Axar Patel सबके लिए पहले पसंद है। उसके बाद चहल भी यहाँ पर प्लेइंग इलेवन में है। Harshal Patel, Bhuvneshwar Kumar और Umran Malik, ये तीन हमारे पास तीन तेज गेंदबाज हो सकते हैं। इसमें Avesh Khan, Arshdeep Singh भी हमारे पास मौजूद हैं, लेकिन ये तीन तेज गेंदबाज का ऑप्शन हमें देखने को मिल सकता है। Umran Malik ने सीजन बहुत प्रभावित किया, Harshal Patel जितने कुछ विकेट चटकाए थे और Arshdeep Singh से तो कई कदम आगे थे, तो ज़्यादा अच्छा ऑप्शन यहाँ पर Harshal Patel के साथ Umran Malik की जोड़ी का बताया जा रहा है। एक तरफ से धीमी गति से अपनी गेंद फंसाएंगे Harshal Patel, जो कि तेज तरार गेंदबाजी के लिए तो जाने जाते हैं, लेकिन धीमी गति से फंसा लेते हैं। तो दूसरी तरफ Umran Malik भी बहुत तेज करा रहे गेंद आजकल और लेन और लेंथ और स्विंग के साथ करा रहे, तो उनका भी फायदा टीम इंडिया उठाती नजर आएगी। तो नौ तारीख को पहला मुकाबला है, पांच मैचों की टी ट्वेंटी सीरीज है, साउथ अफ्रीका के सामने भिड़ने के लिए आएगी इंडिया टीम और भारतीय मैदानों पर है, तो जीत की उम्मीद रखेंगे। बाकी KLRAHUL कप्तानी वाली लखनऊ सुपर जायंट्स इस सीजन आईपीएल में नंबर चार तक रही, टॉप फोर में रही, अच्छी बात है, लेकिन आगे देखते हैं उनका सफर क्या रहेगा और टीम इंडिया के लिए कितने लक्की साबित होते हैं, क्योंकि जब साउथ अफ्रीका और इंडिया की सीरीज हुई थी टेस्ट और वनडे की उनके घरेलू मैदानों पर साउथ अफ्रीका के, तो भारत को मुंह की खानी पड़ी थी और सीरीज हार गए थे, गंवा दी थी दोनों सीरीज। लेकिन अब देखते हैं इस सीरीज का क्या रिजल्ट आता है। बने रहे चैनल के साथ ऐसी और तमाम खबरों के लिए। धन्यवाद।